मैथ स्पेशल कोर्स में आप लोगों का स्वागत है। ये है MENSURATION का पार्ट नंबर 40। इससे पहले पार्ट 1 से लेकर के पार्ट 39 तक ऑलरेडी मैं प्रोवाइड कर चुका हूँ। टोटल 390 क्वेश्चन कंप्लीट करा चुका हूँ। इस वीडियो में हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर 381 से 390 तक के वीडियो सॉल्यूशन। टोटल इस टॉपिक से मैं 594 क्वेश्चन कंप्लीट कराने वाला हूँ। चलिए देर नहीं करते हुए मैं स्टार्ट करते हैं सेशन को। Question number 391, a metallic sphere of radius इतना centimetre is melt and then recast recast into a small cone each of radius इतना centimetre and height is इतना centimetre, then the number of cone thus form each. देखो सिंपल क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में ऐसा कुछ नहीं है जो आपको डिफिकल्टी फेस करनी पड़े। चलो चलिए आते हैं हम क्वेश्चन पे। हमारे पास एक स्फेयर है, इस स्फेयर से मैं डायरेक्टली बोलूंगा, इस स्फेयर को मेल्ट करके हमें क्या बनाना है, हमें मेल्ट करके बनाना है कोन। कितने कोन बनाए जा सकते हैं नहीं पता, चलो हमें निकालना है। तो वॉल्यूम सेम करना पड़ेगा। स्फेयर का वॉल्यूम क्या होता है भाई, एक बार मैं लिख देता हूँ, four by three pi r cube. Cone का वॉल्यूम क्या होता है, one by three pi r square h. चलो तो स्फेयर का volume four by three pi r cube, r कितना है इतना, तो चलो ten point five into ten point five into ten point five is equal to, नहीं पता कितने कोन बनाए जा सकते हैं, लेट सपोज एन कोन बनाए जा सकते हैं। एक कोन का volume one by three pi r square, radius कितना है इतना, three point five into three point five into h, height कितना है थ्री। बस इसी को सोल्व करना है। अब देखो ध्यान से, खुद समझो ध्यान से, अगर मैं इसको हटाऊंगा तो टेन नीचे आएगा, इसको हटाऊंगा तो टेन नीचे आएगा, उसी तरह से इसको हटाऊंगा तो टेन नीचे आएगा, इसको हटाऊंगा तो टेन नीचे आएगा। Ten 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 cancel, पैंतीस से थ्री टाइम्स में ये कैंसिल हो जाएगा, थर्टी फाइव से थ्री टाइम्स में ये कैंसिल। क्यों? क्योंकि थर्टी फाइव इंटू थ्री होता ही है वन जीरो फाइव, इसीलिए, क्योंकि मेरे को टेबल पता है। चलिए, और वैसे भी आप कर सकते थे, ठीक है, सेवन से भी कैंसिल कर सकते थे, पांच से कैंसिल कर सकते थे। अब आगे बढ़ते हैं, यहां से हटाऊंगा तो देखो ये दस आ गया, तीन से तीन कैंसिल, पाई से पाई कैंसिल। अब देखो ध्यान से, थ्री से मैं इसको तीन को कैंसिल कर दिया, इधर कितना बचा फोर इंटू यहाँ पे क्या बचा थ्री इंटू यहाँ पे क्या बचा one zero five upon ten is equal to, यहाँ पे कुछ नहीं बचा ना, एन बचा। अब फाइव से मैं कैंसिल करूं तो फाइव से इक्कीस पांच एक सौ पांच होता है, फाइव से टू टाइम्स में दो से दो। अब बताओ एक three into two six into इक्कीस is equal to n, n is equal to इक्कीस इंटू सिक्स होता है वन ट्वेंटी सिक्स। तो कौन सा आंसर मैच करेगा, देखो ध्यान से, हाईलाइटर में ले लेता हूं, वन ट्वेंटी सिक्स आंसर कौन सा मैच किया, option number D correct answer हो गया। क्या इसमें कोई डाउट था किसी को? कोई इशू नहीं होने वाली है क्योंकि सिंपल क्वेश्चन था, आसानी से किया जा सकता है। चलिए next question, question number 392। A right circular cone is इतना centimetre height and radius of its base is 1.6 centimetre. It is melt and recast into right circular cone with radius of base is इतना, then the height of cone is.
यार देखो सिंपल क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में भी वही चीज है, एक कोन है, एक छो एक कोन है, इस कोन से हमें क्या मेल्ट करके एक राइट सर्कुलर कोन, एक और दूसरा कोन बनाना है, इसके बारे में इंफॉर्मेशन क्वेश्चन में दिया गया है। तो बताओ मेल्ट करना है यानी कि वॉल्यूम दोनों का सेम करना पड़ेगा। इसका वॉल्यूम क्या होगा वन बाई थ्री, क्योंकि कोन का वॉल्यूम क्या होता है one by three pi r square h, तो one by three pi r square, r कितना दिया गया यहाँ पे इस वाले की 1.6, तो 1.6 point six into one point six r square h, height कितना दिया गया 3.6 इज इक्वल टू, ये भी कोन है तो इसका भी वॉल्यूम वही होगा one by three pi r square, radius कितना है अब 1.2, यानी 1.2 point two into one point two into height कितना है नहीं पता, यही हाइट हमें निकालना है। चलो हमें हाइट क्या करना है, इस कोन की हाइट हमें क्या करनी थी, फाइंड आउट करनी थी, हम कर लेते हैं क्वेश्चंस को। चलो मैं देखो ध्यान से, वन बाई थ्री पाई से one by three pi cancel. अब खुद सोचो, देखो ध्यान से, ये डिवाइडेड बाई टेन, ये डिवाइडेड बाई टेन, ये डिवाइडेड बाई टेन, क्योंकि डेसिमल हटा रहा हूं, यहां भी डेसिमल हटाया टेन, यहां भी डेसिमल हटाया टेन, ट्वेल्व से थ्री टाइम्स में, टेन से टेन कैंसिल, टेन से टेन कैंसिल, थ्री से फोर टाइम्स में, फोर से फोर, यहां पे फोर बचा और यहां पे वन पॉइंट सिक्स, कितना बचा सोलह into four sixty four into यहाँ पे थ्री अपॉन नीचे कितना बचा टेन इज इक्वल टू, यहाँ पे क्या बचा यार, यहाँ पे तो कुछ नहीं बचा एच। अब इसको मल्टीप्लाई कर लूं तो देखो 19.2 आ जाएगा। क्यों 19.2 डायरेक्टली मैंने लिख दिया, कहीं पे मिस्टेक तो नहीं हो गया ना, कहाँ पे मिस्टेक हो रहा है, फिर से कैलकुलेट करना पड़ेगा क्योंकि 19.2 तो कोई ऑप्शन नहीं आ रहा है, यानी कहीं ना कहीं मिस्टेक कर दी। चलो फिर से देखो यहीं पे कैलकुलेट कर लेते हैं यार, वन बाई थ्री पाई, अब मैं डेसिमल को डायरेक्ट काटूंगा, one point six one point six into three point six is equal to one by three pi one point two into one point two into h, यही ये तो इतना ही होगा, ये तो श्योर हो ना सभी लोग। अब बस इसी को कैंसिल करना है तो देखो ट्वेल्व से थ्री टाइम्स में, थ्री से फोर टाइम्स में, मैं हटा रहा हूं क्योंकि डेसिमल हट जाएगा ना, सिर्फ एक डेसिमल एक्स्ट्रा यहाँ पे बचेगा, टेन नीचे बच जाएगा बस। आगे बढ़ते हैं, फोर से फोर टाइम्स में, वन बाई थ्री पाई से one by three pi cancel, यहां तक हो गया। अब क्या बचा, यहाँ पे देखो सोलह बचा, यहाँ पे चार, सोलह into four sixty four upon नीचे टेन है इज इक्वल टू इधर क्या बचा एच, यानी एच की वैल्यू कितनी आ गई सिक्स पॉइंट फोर सेंटीमीटर। कौन सा आंसर मैच कर गया, ऑप्शन नंबर सी, 392 का सी करेक्ट आंसर हो गया। अगर नहीं समझ में आया फिर से एक बार कैलकुलेट अच्छे से आपको सिखा देता हूं, देखो ध्यान से, डरना नहीं यार, जितनी बार कर सकते हो ना करो, जब तक आप खुद से नहीं करोगे तब तक आपको कोई फायदा नहीं होने वाला। One by three pi r square, इसका रेडियस वन पॉइंट सिक्स है तो one point six into one point six into one point r square h, h कितना है थ्री पॉइंट सिक्स, तो थ्री पॉइंट सिक्स क्योंकि मेल्ट किया गया तो वॉल्यूम दोनों साइड कोन ही है, आर स्क्वायर, इस केस में रेडियस 1.2 इंटू 1.2 इंटू हाइट नहीं पता, एच निकालना है। देखो 12 से 3 टाइम्स में, 3 से 4, 4 से 4, 1 बाई थ्री पाई से 1 by three pi, one point one point six into four is equal to यहाँ क्या बचा हाइट एच, सिक्सटीन इंटू फोर चौंसठ और यानी कि six point four is equal to H. कौन सा मैच कर गया? ऑप्शन नंबर सी। तो जितनी बार आप प्रैक्टिस करोगे उतनी बार आपकी स्पीड बढ़ती जाएगी। देखो मैं तीन बार क्वेश्चन को सोल्व किया तो तीन तरीके से कर लिया, कैलकुलेशन अलग अलग तरीके से कर सकते हो, ऐसा नहीं कि रट के बैठे हो कि हाँ इसी अप्रोच से ही जाना है। आपके कॉन्सेप्ट के फंडे क्लियर होने चाहिए, बाकी आप कैलकुलेशन जिस मर्जी तरीके से कर लो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम, question number 393। If the surface area and volume of a sphere is S and V respectively, then S cube upon V square is. चलो यार ये तो देखो अच्छा क्वेश्चन मेरे को लगा, क्योंकि सरफेस एरिया किसका, स्फीयर के बारे में बात किया गया। स्फीयर का सरफेस एरिया क्या होता है, 4 पाई आर स्क्वायर। स्फीयर का वॉल्यूम भी दिया गया तो वी क्या होता है, four by three pi R cube. अब हमसे पूछा गया S cube upon S cube upon V square, इसका क्यूब करूंगा, इसका क्यूब करूंगा तो क्या हो जाएगा, 4 का cube 64 pi cube into R पे पावर 6। मैंने इसका क्यूब कर दिया, एस क्यूब कर लो यार, तो 4 का क्यूब 64 पाई का क्यूब इंटू आर पे पावर 6 हो जाएगा। वी स्क्वायर, इसको वी स्क्वायर करूंगा तो क्या होगा, फोर बाई थ्री का स्क्वायर करूंगा तो sixteen by nine into pi square into R का पे पावर 6 हो जाएगा। चलो सोल्व कर लेते हैं, तो sixteen by nine into pi square into R पे पावर 6, आर पे पावर 6, आर पे पावर 6 कैंसिल, ये एक पाई ऊपर रह जाएगा, ये 9 ऊपर चला जाएगा। तो देखो ध्यान से, 16 से 4 यानी कितना आ गया, यहाँ पे देखो बचा जो, यहाँ पे 4 बचा, यहाँ पे 9 बचा, मल्टीप्लाई होगा तो कितना होगा 36, और यहाँ पे पाई रह गया था तो 36 पाई यूनिट आ जाएगा आंसर। कौन सा आंसर मैच कर रहा है, ऑप्शन नंबर ए ही तो मैच कर रहा है ना, देखो यहाँ से, तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। 393 का ए करेक्ट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 394। देखो 394 में क्या कहा गया, ध्यान से समझोगे तो आप क्वेश्चंस को इजीली कर पाओगे। Assume that a drop of water is spherical and its diameter is 1/10 of a centimeter. Okay, a conical glass of height is equal to the diameter of its rim. If itna drop of water fill the glass completely, then the height of glass is. कितना आसान क्वेश्चन है, देखने में आपको हो सकता है डिफरेंट लग रहा हो, लेकिन क्वेश्चन बहुत ही बेसिक है। वो कैसे बेसिक है वो चीज देखो ध्यान से। कहा गया कि किसी पानी का बूंद जिसका व्यास इतना सेंटीमीटर का का दसवां भाग है। यदि शंक्वाकार पात्र की ऊंचाई उसके आधार के व्यास के बराबर हो, यदि पात्र में, देखो ध्यान से अब बात में, यदि पात्र में इतना पानी की बूंदों को एकत्रित किया जाता है तब पात्र की ऊंचाई ज्ञात करें। क्वेश्चन को सोल्व किया जाए। देखो ध्यान से, हमारे पास एक क्या है भाई, इस तरह से है, देखो ध्यान से, हमारे पास एक कोन है जिसमें हमें पानी को इकट्ठा किया जा रहा है और एक बूंद के बारे में, a drop of water of spherical, जो एक बूंद है वो स्फेरिकल फॉर्म में है, जिसकी डायमीटर, जिसका डायमीटर के बारे में दिया गया कि वन टेंथ ऑफ सेंटीमीटर है, one tenth of a centimetre. ध्यान से देखो, डायमीटर अगर वन टेंथ सेंटीमीटर है तो रेडियस क्या होगा, इसका आधा यानी वन बाई ट्वेंटी सेंटीमीटर। ये इस ड्रॉप के बारे में इंफॉर्मेशन है। और कहा गया कि ऐसे ड्रॉप जो हैं, कितने कितने ड्रॉप इसमें इकट्ठे किए गए इस कोनिकल फ्लास्क में, यानी इस ड्रॉप में कितने शंक्वाकार में, इसमें कितने, तो थर्टी टू थाउजेंड ड्रॉप इकट्ठे किए गए पानी के। अब कहा गया है कि height of a glass is, इसकी हाइट बताओ, ये वाली हाइट, क्योंकि देखो ये तो कहलाएगी रेडियस, देखो ध्यान से मैं कलर चेंज कर लूं, देखो ध्यान से, ये तो कहलाएगी रेडियस और ये वाला हाइट यानी कितने height, height of a glass, इस ग्लास जो था ये हमारा, इसकी हाइट हमें बतानी थी। क्योंकि देखो हम क्या कर रहे हैं, खुद सोचो, वाटर को, वाटर के ड्रॉपलेट को इसमें डाल रहे हैं, तभी तो इसका पानी इसमें इकट्ठा हो रहा है, यानी कि वही पानी इकट्ठा हो रहा है, यानी वॉल्यूम सेम करना पड़ेगा। स्फेरिकल ड्रॉप का वॉल्यूम क्या होता है, four by three pi r cube, तो four by three pi r cube यानी आर कितना है इतना, यानी one by twenty into one by twenty into one by twenty is equal to कितने ड्रॉपलेट बने हैं, कितने ड्रॉपलेट इकट्ठे किए गए हैं, बत्तीस हजार इंटू एक ड्रॉप, बताओ एक कोन का वॉल्यूम क्या होता है, वन बाई थ्री पाई, अच्छा नहीं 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 नहीं, ओहो सॉरी मैं यहाँ पे मिस्टेक कर रहा हूँ, देखो ध्यान से मैं इरेजर ले लेता हूँ। खुद सोचो ये ड्रॉपलेट किसका है यार, ये तो मैं गलती बहुत बड़ा मिस्टेक करने जा रहा था, क्योंकि ये ड्रॉ, एक ड्रॉपलेट का वॉल्यूम इतना है, ऐसे कितने ड्रॉपलेट हैं, इतने, इंटू थर्टी इतना, बत्तीस हजार है ना, बत्तीस हजार इज इक्वल टू, वो कहाँ पे इकट्ठा किया गया इस ग्लास में, तो इसका volume one by three pi r square h. अब यहाँ पे आर के बारे में एक इंफॉर्मेशन है, क्या इंफॉर्मेशन है यार, देखो ध्यान से, आर के बारे में इंफॉर्मेशन ये है, हम्म, देखो ध्यान से, a conical glass of height is equal to the diameter of a rim, यानी अगर इसकी रेडियस आर है, देखो ध्यान से, इसकी रेडियस आर है तो हाइट के बारे में एक इंफॉर्मेशन है। हाइट जो है वो क्या है, हाइट जो है डायमीटर के रिम के इक्वल है। अगर हाइट, अगर रेडियस आर है तो डायमीटर कितना होगा, टू आर, और वो किसके इक्वल है, डायमीटर के, यानी हाइट कितना है, टू आर के बराबर। तो one by three pi R square, H, H कितना है, टू आर, यानी ये आपका इंफॉर्मेशन पता चल गया। चलो, यानी हमें हाइट निकालना है, एच यानी कि टू आर के बराबर आर निकल जाएगा, हमारा काम हो जाएगा। देखो वन बाई थ्री से थ्री कैंसिल, पाई से पाई कैंसिल, यहां तक तो हो गया। अब हम सोल्व करने जा रहे हैं, देखिए कलर मैं चेंज कर लूं, यार ये क्यों नहीं आ रहा है, ठीक है। देखो एक दो तीन जीरो से तीन zero cancel, two into two four, four into two eight, eight से फोर टाइम्स में चला गया। यहां से देखो फोर इंटू फोर सिक्सटीन बचा, इज इक्वल टू यहां से क्या बचा, टू आर क्यूब, दो से एट यानी आठ को लिख सकता हूं दो का cube is equal to R का क्यूब, यानी आर की वैल्यू आ गई टू। लेकिन हमें क्या निकालना, height of a glass, height किसके इक्वल था, टू आर के, तो टू इंटू आर यानी कि टू यानी कि फोर सेंटीमीटर। ऑप्शन कौन सा मैच कर गया, ऑप्शन नंबर ये दोनों मैच कर गए, तो ऑप्शन क्या हो गया, डी करेक्ट आंसर हो गया। आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहीं से हम शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 395। देखो 395 क्वेश्चन ध्यान से समझो, क्वेश्चन आसानी के आसान तरीके से कर सकते हैं। ए टैंक इतना इतना मीटर, देखो ए टैंक इतना मीटर लॉन्ग, इतना मीटर ब्रेड एंड इतना metre deep is dug in a field of, dug in a field इतना मीटर लॉन्ग एंड इतना metre wide. Okay, by how much will the level of field rise if the earth dug out of the tank is evenly spread over the field. देखो क्वेश्चन अगर आपको देखने में लैंग्वेज डिफिकल्ट लग रहा होगा, लेकिन क्वेश्चन बहुत ही आसान है अगर क्वेश्चन को करोगे तो। कहा गया कि इतना मीटर लंबे और इतना मीटर चौड़े मैदान में से इतना मीटर लंबा, इतना मीटर चौड़ा और इतना मीटर हाइट का गहरा गड्ढा खोदा गया, ठीक है। अब उसके बाद कहा गया निकाली गई मिट्टी को मैदान के बचे हुए भाग में समान रूप से फैला दिया गया, तो मकान का मैदान का ऊंचा हुआ उठा हुआ तल ज्ञात करो। सिंपल क्वेश्चन है, कैसे देखो मैं समझाता हूं।
एक मैदान है, लेट सपोज ये क्या है, ये एक फील्ड है, ये एक फील्ड है जिसकी लंबाई जो है, जिसकी लंबाई जो है 100 मीटर है, 1000 मीटर है, और इसकी जो चौड़ाई है इस फील्ड की ये कितनी है, 30 मीटर है, ठीक है। इसमें से हमें क्या करना है, गड्ढा खोदना है, कितना मीटर, इतना मीटर लॉन्ग, इतना मीटर चौड़ा और इतना मीटर, इसमें से हमें गड्ढा खोदना है, जो कि इतन, इस तरह से हमें इसमें गड्ढा खोदना है, जो भी गड्ढा खोदना है, ठीक है, जो भी हमें गड्ढा खोदना है उसका डायमेंशन दिया गया है कि 40 मीटर लंबा, 30 मीटर चौड़ा और 12 मीटर गड्ढा खोदना है। अब जो गड्ढा खोदने के बाद जो इसमें से हमने मिट्टी निकाला, मान लो ये गड्ढा खोद दिया, तो मिट्टी हम जो निकाल रहे हैं तो हम उसको क्या कर रहे हैं, बचे हुए मैदान पे, क्योंकि गड्ढा खोद रहे हैं तो जो बचा हुआ भाग है उस पे हम मिट्टी को भर रहे हैं। ये समझाने के लिए डायग्राम बनाने की नीड नहीं है, और डायग्राम भी मैं बना रहा हूं रफ डायग्राम समझाने के लिए। ये जो गड्ढा खोदा, इसकी जो मिट्टी निकली उसी मिट्टी को बचे हुए मैदान के, के जो बचा हुआ फील्ड का भाग है उसी पे हमने क्या कर दिया, उसको फैलाया। तो हमें निकालना है कि मैदान का उठा हुआ तल ज्ञात करो। मैदान का उठा हुआ यानी जो हमारा डेप्थ बढ़ा होगा, क्योंकि पहले मान लो इतना रहा होगा, ये जो बढ़ा वो फाइंड आउट करो। बस ये आपको डायग्राम के से समझ में आना चाहिए। अब हम आते हैं अपने मेन पॉइंट, देखो ध्यान से, क्योंकि वही मिट्टी जो, जो मिट्टी हमने गड्ढा खोदा वही मिट्टी को हमें ग्राउंड पे क्या करना है, फैलाना है, यानी वॉल्यूम हमें सेम करना पड़ेगा। जो मिट्टी हम निकालेंगे, जो मिट्टी हम निकालेंगे, यहां तक तो समझ में आ गया। अब चलो, अब हम आते हैं अपने क्वेश्चन पे। देखो क्वेश्चन में ध्यान से समझो बात को। जो हम मिट्टी निकालेंगे उसका वॉल्यूम क्या होगा, क्योंकि उसकी डायमेंशन दी गई है, एल बी एच दिया गया है, एल बी एच, तो वॉल्यूम क्या होगा, L into B into H, यानी forty into thirty into twelve. यानी जो हम अर्थ से, पृथ्वी से जो हमारा मैदान है उससे हम वॉल्यूम कितना निकालेंगे मिट्टी, तो इतना, तो मल्टीप्लाई कर लूँ यार, तो देखो बारह सौ, बारह इंटू बारह एक सौ चौवालीस, यानी one one four double zero, इतना सेंट कितना है मीटर, तो मीटर क्यूब हम मिट्टी खोदेंगे। ये खोदने का प्रोसेस है। अब देखो यानी खोदेंगे यानी इसी को हम बाहर निकालेंगे। अब आगे बढ़ते हैं, यहां पे समझो जो हमारा फील्ड था, देखो ध्यान से समझो बात को, हमारा फील्ड कितना था, देखो ध्यान से, हमारा जो फील्ड था उसका डायमीटर, हमारा जो फील्ड था उसका हमारे पास लेंथ दिया गया था हंड्रेड, वन थाउजेंड और वेट दिया था। इसका एरिया यानी जो हमारा फील्ड है, फील्ड का एरिया पहले पता कर लें, तो फील्ड का एरिया कितना होगा, वन थाउजेंड इंटू थर्टी फील्ड का एरिया। अब देखो फील्ड का एरिया ये हो गया। हमने जो मिट्टी निकाल रहे हैं वो किस, क्योंकि ये फील्ड है टू डायमेंशन, तो जो हम मिट्टी निकालेंगे, देखो ध्यान से, क्योंकि हम मिट्टी निकालेंगे वो किस फॉर्म में होगा, इन दोनों के फॉर्म में होगा जो हम मिट्टी निकालेंगे। तो बताओ मिट्टी जो हम निकाल रहे हैं उसका लेंथ किस हिसाब से है, इतना, और ब्रेड्थ कितना है इस हिसाब से, यानी उसका एरिया कितना होगा फोर्टी इंटू थर्टी यानी बारह सौ, और ये कितना हो गया तीस हजार हो गया। अब बताओ खुद सोचो, हमारे फील्ड का एरिया इतना था, जो हम मिट्टी का निकालेंगे जो उसका एरिया के बारे में मैं बात करूं उसकी एरिया तो इस हिसाब से होगी। तो बताओ बचा कितना एरिया, तो थर्टी थाउजेंड माइनस बारह हंड्रेड यानी अट्ठाईस हजार समथिंग बचेगा, अट्ठाईस हजार आठ सौ बचेगा, माइनस कर लेना, इतना मीटर स्क्वायर हमें क्या बचेगा, हमें उस मैदान का जो निकालने के बाद जो बचा हुआ भाग है, जैसे देखो ये बच, ये मैदान था, इसमें से हमने इतना एरिया कवर अप कर लिया, निकाल के मिट्टी खोद लिया, उसके बाद जो बचा हुआ जो मैदान का एरिया है वो कितना है, ये लेफ्ट वाला एरिया है, और इसी पे हम मिट्टी फैलानी है ना, इसी पे जो बचा हुआ एरिया मैदान का है, लेट सपोज ये दोनों मैदान का एरिया बचा हुआ, इसी पे हमें ये वाली मिट्टी फैलानी है, तो वॉल्यूम इक्वेट कर लो। तो बताओ इसका वॉल्यूम कितना है वन फोर फोर जीरो, इसका जो बचा हुआ है उसका एरिया कितना है इतना। आप जानते हो वॉल्यूम क्या होता है, एरिया इंटू हाइट, तो एरिया two eight eight double zero into, यहाँ पे डबल जीरो है ना यार, इंटू हाइट, हाइट यानी कि हमें निकालना है ना कि क्या हमें निकालना है, मैदान का उठा हुआ भाग यानी कितना उठा हुआ है, तो हाइट एरिया में अगर हम हाइट से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो वो क्या हो जाता है, वॉल्यूम। और क्यों मैंने इक्वेट किया वॉल्यूम, क्योंकि यही मिट्टी इस मैदान पे फैलानी है ना यार, जो बचे हुए मैदान जिसका जितना एरिया होगा उसी में मिट्टी फैलाओगे ना, इसीलिए हमें वॉल्यूम इक्वेट करना पड़ता। तो एच इज इक्वल टू क्या हो गया, one four four double zero upon two eight eight double zero, ये टू टाइम्स में, यानी हाइट कितना हो गया one by two metre, one by two का मतलब क्या हो गया जीरो पॉइंट फाइव मीटर। कौन सा आंसर हो गया, option number C correct answer हो जाएगा, क्योंकि हमारा अब एक बार अच्छे से एक्सप्लेन कर देता हूं, देखो ध्यान से समझो बात। जो हम मिट्टी निकालेंगे उसका वॉल्यूम कितना होगा, इतना। इसी मिट्टी को फैलाना है हमें, जो गड्ढा खोद चुके हैं, देखो जो गड्ढा खोद चुके हैं नहीं उस पे नहीं, जो मैदान जो फील्ड का एरिया बचा हुआ है उस पे ही मिट्टी फैलानी है। तो पहले उस मैदान का एरिया तो पता कर लें कितना एरिया में हमें मिट्टी फैलानी है। मैदान का एरिया इतना था, उसमें हम गड्ढा, उसमें से हमारा जो एरिया हमने जो खोदा लेंथ इंटू ब्रेड्थ, तो वो इतना एरिया, तो इसमें से मैं इसको एरिया को माइनस कर दूंगा जितने एरिया में हमने गड्ढा खोदा था, तो लेफ्ट जो बचा हुआ उसी, ये बचा हुआ फील्ड का एरिया हो गया, और उसी पे मिट्टी फैलानी है तो हमें वॉल्यूम इक्वेट करना है। कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन था, मैं बोलूंगा ऐसे क्वेश्चंस को अच्छा क्वेश्चन होता है, लैंग्वेज बेस्ड क्वेश्चन है, और लैंग्वेज बेस्ड क्वेश्चन में अगर आप कॉन्सेप्ट स्ट्रॉन्ग नहीं है तो आप कभी भी क्वेश्चंस नहीं कर पाओगे, ठीक है, याद रखना ये बात। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 396। देखो 396 क्या कहा गया है, a sphere, a sphere is cut into a hemisphere, okay, A sphere is cut into hemi cut into two hemisphere. One of them is used as a bowl and it takes eight bowls of sorry it takes eight bowlfuls of this to fill a conical vessels of height 12 centimeter 6 centimeter. The radius of a sphere in centimeter will be. देखो क्या दिया गया है, ध्यान से देखो कि किसी खोखले गोले को दो बराबर अर्धगोलों में बांटा गया, यानी कहा गया है कि एक स्फीयर है, एक इस स्फीयर को दो हेमीस्फीयर में कट करना है। दो हेमीस्फीयर में कैसे कट करोगे? इस तरह से हमने कट कर दिया, ये हमारा कट कर देने वाला पार्ट है। तो दो हेमीस्फीयर कैसा बना, एक इस तरह से बना और दूसरा ऊपर में इस तरह से बन जाएगा। ये दो हेमीस्फीयर बन गया, हेमीस्फीयर फर्स्ट और हेमीस्फीयर सेकंड, क्योंकि ये क्या था हमारा स्फीयर था, इस स्फीयर को हमने दो हेमीस्फीयर में कट किया। अब आगे बढ़ते हैं, इस प्रकार की 6 सेंटीमीटर त्रिज्या और 12 सेंटीमीटर, एक की त्रिज्या 6 सेंटीमीटर है और दूसरे की त्रिज्या क्या है 12 सेंटीमीटर, यानी एक की रेडियस कितनी है 6 तो दूसरे की रेडियस कितनी है 12। ये क्वेश्चन में दिया गया है। ऊंचे खोखले शंकु को पानी से भरने के लिए 8 अर्धगोले की आवश्यकता पड़ी, तो गोले की त्रिज्या फाइंड आउट करो। यार ये तो सिंपल क्वेश्चन है। कोई एक हमारे पास कोनिकल फ्लास्क है, कोई हमारे पास एक कोनिकल वेसल है, मैं इसको डायग्राम को इस तरह से बना देता हूं, देखो ध्यान से। हमारे पास एक कोनिकल फ्लास्क है, कोनिकल वेसल है। देखो इस कोनिकल वेसल की हाइट दी गई है, इसकी हाइट दी गई है कितनी है हाइट 12, रेडियस दी गई है कितनी है 6। कहा गया है ध्यान से देखोगे तो आसानी से कर पाओ, अदरवाइज आप नहीं कर पाओ। ध्यान से देखो, ये 6 और 12 नहीं दिया गया है यार, क्योंकि ये ऐसे कैसे पॉसिबल है। देखो यार मैं यहीं तो मैं सोच रहा था कि मैं क्या लिख रहा हूँ, एक मिनट रुक जाइएगा, रुक जाइएगा, मैं इरेजर ले लेता हूँ। हम्म। खुद सोचो यार, देखो ध्यान से, एक चीज़ मैं आपको समझाना चाहूँगा पेन लेकर, क्योंकि हमने क्या किया, एक स्फीयर, स्फीयर से हमने गोला काटा तो दोनों का इस फॉर्मेट कटेगा। ये जो इन्फॉर्मेशन दिया गया था, क्योंकि हमें इसी की तो रेडियस फाइंड आउट करनी है, find the radius of sphere, यानी ये जो इसका स्फीयर का रेडियस यही फाइंड आउट करना है रेडियस। अब खुद सोचो, देखो ध्यान से समझो बात को, हमारे पास जो कोनिकल वेसल है उसकी ये दी गई है हाइट और रेडियस, ये 6 और ये 12 दिया गया था। अब कहा गया है यहाँ पे, ये कहा गया है कि अगर मैं it takes 8 bowl to fill a conical block, अगर हमें इसको भरना हो तो कितनी जरूरत होगी, 8 बाउल फुल्स की जरूरत होगी, ऐसे अर्धगोले की 8 आवश्यकता होगी, 8। तो बताओ वॉल्यूम हमें इक्वेट करना पड़ेगा 8 इंटू एक अर्धगोले की वॉल्यूम यानी हेमीस्फीयर की वॉल्यूम क्या होती है, two by three pi r cube is equal to इसका वॉल्यूम कोन का one by three pi r square h, r कितना है six square, six into six, H कितना है 12। पाई से पाई कैंसिल, 3 से 3 कैंसिल, 2 से 3, अब क्या करूं, हम्म, 4 से 3 टाइम्स में, 4 से 2 टाइम्स में, 2 से ये 3, r cube is equal to 3 into three into three यानी कि 3 का क्यूब यानी are is equal to 3। अब देखो आर क्या आया, आर हमारा आया इसका ये वाला रेडियस आर, आर आ गया 3 सेंटीमीटर, और यही तो स्फीयर की भी रेडियस था, तो नहीं स्फीयर का रेडियस कितना हो गया 3 सेंटीमीटर, जो भी सेंटीमीटर में था तो सेंटीमीटर में आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए। कुछ था नहीं क्वेश्चन में, अच्छा क्वेश्चन है। समझने वाली बात क्या है कि भाई एक स्फीयर था, देखो मैं पूरा अच्छे से हाईलाइट करके दिखा रहा हूँ, एक स्फीयर है, स्फीयर को मैं दो हेमी स्फीयर में कट कर देना है, एक ये और एक ये, क्योंकि दोनों की रेडियस, जो स्फीयर का रेडियस होगा वो होगा वही हेमी स्फीयर का रेडियस होगा। कहा जा रहा है कि इससे अगर मैं बात करूं कि एक कोनिकल फ्लॉक्स की, तो इसमें 8 बाउल जो हमने बाउल बनाया, यानी हमने जो ये अर्धगोला बनाया, इस तरह से 8 स्फीयर इसमें आ सकते हैं, यानी कि इसका वॉल्यूम 8 स्फीयर का, 8 हेमी स्फीयर का वॉल्यूम कोन के वॉल्यूम के बराबर कर दो, बस हमारा आ जाएगा आंसर, और जो आ गया हमारा आंसर हो जाएगा। कुछ क्वेश्चन में था नहीं, लेकिन कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन था, अच्छा मेरे को मजा आया क्वेश्चन का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ये मैं क्या कर रहा हूँ, पेन ले लेता हूँ, देखिए, और उसकी मैं कलर भी चेंज कर देता हूँ। क्वेश्चन नंबर 397, 397 में क्या कहा गया, a ball of lead 4 centimetre diameter is covered with gold. Okay, the volume of the gold and lead are equal, then thick, then thickness of gold is. यार देखो क्वेश्चंस अच्छा है, कहा गया कि a ball of lead 4 centimetre in diameter is covered with gold. अब देखो ध्यान से, हमारे पास एक बॉल है, देखो अच्छे से समझोगे ना तो क्वेश्चन बहुत मजा आने वाला। एक बॉल है जिसका डायमीटर दिया गया है 4, लेट सपोज इस बॉल, ये लेड का बॉल है, ये बॉल किसका है, लेड का, लेड यानी शीशे का, इसका जो रेडियस होगा लेट सपोज ये मैं आर मान लेता हूं। तो जो ये जो कवर किया गया है, ये कवर किया गया है, ये बॉल किसके द्वारा कवर अप किया गया है, देखो ध्यान से, कवर्ड विथ गोल्ड, गोल्ड के थ्रू कवर अप किया गया है।
यानी उसको किससे कवर अप किया गया है? गोल्ड के थ्रू कवर अप किया गया है। आगे बढ़ते हैं। The volume of a gold and lead are equal. जो गोल्ड का वॉल्यूम है, गोल्ड का वॉल्यूम जो है और लेड का वॉल्यूम जो है वो क्या है? इक्वल है। ये क्वेश्चंस में दिया गया। तो बताओ कवर किया गया है, खुद सोचो, देखो कवर किया गया इसको गोल्ड से, तो गोल्ड का वॉल्यूम कितना है? ये कैपिटल आर, कैपिटल आर नहीं है, लेट सपोज यहां से मैं यहां से तक का रेडियस आर मानता हूं, गोल्ड जो कवरअप किया गया है वो वाला पोर्शन तो कौन सा है? ये वाला पोर्शन है, क्योंकि कवरअप किया गया है। समझो बात को, फिर से नहीं समझ में आता है तो मैं शुरू से समझाता हूं। हमारे पास एक लेड है जो ब्लू वाला कलर रिप्रेजेंट कर रहा है, ये लेड जिसकी रेडियस मैं मान लेता हूं आर, वैसे दिया गया है फोर सेंटीमीटर डायमीटर, बाद में करेंगे उसको यूज करेंगे। इसको हमने गोल्ड से कवरअप कर लिया, ये गोल्ड से हमने क्या कर लिया, इसको कवरअप कर लिया यानी ढक लिया। लेड था जो ब्लू वाला है, ब्लू वाला रिप्रेजेंट कर रहा है लेड को यानी सीसा को, और जो हमने अभी कवरअप किया वो गोल्ड से। कहा गया कि volume of gold, volume of gold is equal to volume of lead equal है, तो हमसे पूछा गया thickness of a gold is. अब देखो ध्यान से, लेट सपोज ये वाला रेडियस, देखो ध्यान से, ये वाला रेडियस कैपिटल आर में बना, तो गोल्ड का थिकनेस कौन सा होगा? यही वाला पोर्शन होगा। गोल्ड का थिकनेस कौन सा होगा? ये वाला। और गोल्ड का थिकनेस क्या होगा? कैपिटल आर में से स्मॉल आर माइनस करोगे, ये कैपिटल आर है, यहां से यहां तक स्मॉल आर है, तो थिकनेस जो आया ये capital R minus small R आ गया। तो हमें ये फाइंड आउट करना है, ये फाइंड आउट करना है। अब कैसे फाइंड आउट करोगे, उसके में एक यहां पे दिया गया। गोल्ड का वॉल्यूम क्या होगा यार, वन बाई, क्योंकि स्फीयर है तो four by three pi R cube. अब गोल्ड, क्योंकि गोल्ड सिर्फ ये वाला पार्ट में है, तो बताओ ये वाला आर है और ये वाला आर है, तो क्या होगा, आर माइनस आर का होल क्यूब। गोल्ड का वॉल्यूम यही होगा। आप चाहो तो ऐसे लिख सकते हो कि four by three pi R cube minus four by three pi small R cube, तो भी तो four by three pi common कर लोगे तो क्या होगा, R cube minus R cube, sorry यहाँ पे ये क्या होगा, ये नहीं होगा बल्कि R cube minus small R cube, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, is equal to volume of lead, lead का वॉल्यूम, क्योंकि लेड वाला पोर्शन कौन सा है, मैं कलर चेंज कर लेता हूं, लेड वाला पोर्शन कौन सा है, सिर्फ ये वाला पोर्शन है, तो लेड का वॉल्यूम क्या होगा, four by three pi small R cube. अब आगे बढ़ते हैं, चलो बस सोल्व करना है, हमारा काम हो जाएगा। चाहो तो आर, आ, आप आसानी से अलग अलग ही लिख लेते यार। देखो क्योंकि फिर तो मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। Four by three pi r cube minus four by three pi small r cube, ये क्या है, गोल्ड का वॉल्यूम। डायरेक्टली ये मत लिखना, डायरेक्टली ये लिख देना। क्यों? क्योंकि इस वाले बड़े वाले में से अगर मैं छोटे वाले का वॉल्यूम निकाल दूं तो ये गोल्ड का वॉल्यूम निकल जाएगा, क्योंकि गोल्ड तो सिर्फ इतने ही वाला ही पार्ट में है ना। ठीक है, आई होप आप समझ पा रहे होंगे। मैं हाईलाइटर यूज करूंगा तब बेटर अंडरस्टैंडिंग होगी। देखो अब गोल्ड वाला पार्ट में कवरअप जो किया गया उसको मैं दिखा रहा हूँ, क्योंकि जब तक दिखाओगे बेटर है। ज्योमेट्री में जितनी फिगर अच्छे से एक्सप्लेन किया जाए वो बेटर फील होता है। ठीक है, यहाँ तक देखो ध्यान से। अब यहाँ पे देखो ये गोल्ड का वॉल्यूम और ये किसका वॉल्यूम था। चलो इस वाले टर्म्स को, ये किसका, लेड का वॉल्यूम था, इसको मैं इधर लेके आता हूँ तो four by three pi r cube is equal to, ये इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, ऐड हो जाएगा यहाँ पे plus four by three pi r cube, यानी कितना हो जाएगा eight by three pi r cube. यहाँ तक हो गया। अब देखो पाई से पाई कैंसिल, थ्री से थ्री कैंसिल, यहाँ से टू कैंसिल, यानी capital R cube is equal to two r cube. अब यहाँ पे देखो जो आर की, स्मॉल आर की वैल्यू डायमीटर दिया गया फोर, तो आर इज इक्वल टू कितना होगा, डायमीटर का हाफ, यानी r cube is equal to कितना हो गया टू इंटू टू का क्यूब यानी eight, r cube is equal to कितना हो गया, r cube is equal to कितना हो गया यार सिक्सटीन। तो यहाँ से तो निकालना मुश्किल हो जाएगा, चाहे ऐसे कर लूँ, देखो ध्यान से ऐसे कर लेता हूँ, क्योंकि ये तो निकालना पड़ेगा ही, इसमें तो मैं कुछ कर नहीं पाऊंगा, हमें गो थ्रू ऑप्शन जाना पड़ेगा, क्योंकि हमें आर माइनस आर चाहिए तो कैपिटल आर निकालना है। तो देखो ध्यान से आर इज इक्वल टू क्या होगा, cube root of two into, इसका क्यूब रूट करूंगा तो दो आ जाएगा, यानी two into cube root of two. अब मैंने बता, अगर आपको पता होगा तब देखो यहाँ पे एक इंफॉर्मेशन दी गई है क्वेश्चन में कि क्यूब रूट ऑफ टू की value two into cube root of two की वैल्यू वन पॉइंट टू फाइव नाइन दिया गया है, यानी फोर पॉइंट, चलो मल्टीप्लाई करो अठारह वन दो दो चार एक पाँच और दो, यानी टू पॉइंट फाइव वन टू आ गया इसका, इसका आया two point five one eight minus small r two है, यानी आंसर कितना हो जाएगा जीरो पॉइंट फाइव वन एट आ जाएगा difference thickness, option number D. फिर से समझा देता हूँ, कोई बात नहीं है, अगर डरना नहीं है, दस बार करोगे दस बार क्वेश्चन को सोल्व करा दूंगा, इसमें कोई बड़ी चीज नहीं है। यानी क्वेश्चन को करने का तरीका ये है। चलो फिर से समझा देता हूँ, देखो पूरा ही समझा देता हूँ अच्छे से।
हमारे पास देखो ये है हमारे पास लेड जिसकी रेडियस स्मॉल आर में मान ले, इसको कवरअप किया गया है गोल्ड से, इसको कवरअप किया है गोल्ड से, जो मैं हाईलाइट कर दे, जो मैं हाईलाइट कर देता हूँ, रुक जाइएगा, एस देखो जो कवरअप किया गया है गोल्ड से वो मैं हाईलाइट कर दे रहा हूँ ताकि आप इजीली समझ पाओगे, आंसर ऑप्शन तक पहुँच पाओगे जल्दी, ठीक है। देखो ये हमने हाईलाइट कर दिया, तो लेट सपोज यहाँ से यहाँ तक का रेडियस, ये वाला रेडियस, ओहो सॉरी हाईलाइटर की क्या जरूरत है, पेन ले लेता हूँ। ये वाला रेडियस कितना है, लेट सपोज कैपिटल आर, यहाँ से यहाँ वाला रेडियस कैपिटल। अब देखो हमारे पास एक इंफॉर्मेशन है, क्या इंफॉर्मेशन है कि volume of gold is equal to volume of lead equal है। तो गोल्ड का वॉल्यूम क्या होगा, क्योंकि जो येलो वाला पोर्शन है, येलो वाला पोर्शन गोल्ड है, येलो वाला पोर्शन क्या है, गोल्ड है। तो येलो वाला पोर्शन क्या निकालोगे कि भाई पहले निकालोगे इसका वॉल्यूम, तो क्या होगा four by three pi R cube. इसमें से अगर छोटे वाले ये वाला का एरिया माइनस, छोटे वाले का वॉल्यूम माइनस कर दोगे तो गोल्ड का वॉल्यूम आ जाएगा four by three pi R cube. और लेड, लेड तो छोटा वाला ही है, तो इसका वॉल्यूम क्या होगा four by three pi R cube. ये गोल्ड का वॉल्यूम हो गया और ये किसका वॉल्यूम रहा, लेड का। बस इक्वेट करना था क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। अब चलो हम सोल्व करते हैं। इसको मैं इधर लेके जाऊंगा तो ये क्या हो जाएगा plus four by three pi R cube. तो चलो four by three pi capital R cube is equal to, यहाँ पे ऐड करूंगा तो कितना हो जाएगा eight by three pi R cube. Pi से पाई कैंसिल, थ्री से थ्री कैंसिल, फोर से टू, यानी R cube is equal to two into small R cube. और आप जानते हो स्मॉल, क्योंकि लेड का डायमीटर दिया गया है फोर, तो रेडियस कितना होगा टू, तो दो का क्यूब टू इंटू टू का cube, R cube is equal to इतना, तो आर इज इक्वल टू क्या होगा क्यूब रूट ऑफ, क्योंकि आर हटाएगा ये तो क्यूब रूट ऑफ क्या हो जाएगा टू इंटू टू का क्यूब, तो ये तो बाहर निकलेगा तो क्या हो जाएगा टू, और ये बाहर निकलेगा तो cube root of two is equal to capital R. तो कैपिटल आर क्या हो गया two into cube root of two, और इंफॉर्मेशन दिया गया था कि गिवन इसकी वैल्यू इतनी है, यानी two into one point two five nine, nine से एट टाइम्स में वन और five, two point five one eight, यानी कैपिटल आर हमें पता चल गया कितना है इतना, स्मॉल आर कितना है टू। अब देखो मैं यहाँ पे हाईलाइटर यूज करूंगा तो बेटर अंडरस्टैंडिंग होगी। कैपिटल आर इतना, स्मॉल आर इतना, हमें जो क्या चाहिए, हमें चाहिए थिकनेस, ये वाला चाहिए, हमें ये वाला चाहिए, थिकनेस चाहिए। तो थिकनेस क्या होगा capital R minus small R, capital R two point one, two point five one eight minus two, यानी zero point five one eight, zero point five one eight कौन सा आंसर हो जाएगा, देखो ध्यान से, ये नहीं हो पाएगा, ये होगा, यानी ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो गया, D is the right answer. तो 397 का डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं यार, देखते हैं क्वेश्चन नंबर 398 क्या दिया गया है। देखो ध्यान से, 398, एक conical cup is filled with ice cream. देखो एक कोनिकल कप है, मैं यहाँ पे दिखा देना चाह रहा हूँ, ये एक कोनिकल कप है। इस कोनिकल कप को क्या किया गया, फिल किया गया है आइसक्रीम के थ्रू। लेट सपोज इस तरह से हमने इसमें आइसक्रीम अंदर भर दिया। आप देखते हो खाने जाते हो ना, कोन वाला आप देखते हो आइसक्रीम खाते तो इसी तरह से भरा होता है। हमने इस तरह से इसमें क्या कर दिया, आइसक्रीम भर दिया। अब आगे बढ़ते हैं, क्या कहा गया है, the ice cream formed a hemisphere. ऊपर वाला जो आइसक्रीम है वो क्या फॉर्म कर रहा है, हेमीस्फेयर। इसीलिए मैंने इस तरह से डायग्राम बनाया क्योंकि मैंने क्वेश्चन पहले ही रीड कर लिया था। The ice cream form a hemisphere shape on its open tab. जो ओपन वाला टैब है इस पे हेमीस्फेयर बन रहा है। कौन सा हेमीस्फेयर वाला पोर्शन है, ये देखो, ये हेमीस्फेयर वाला ही पोर्शन बन रहा है जो मैं अभी डायग्राम पे बार बार पेन चला रहा हूँ। The height of a hemisphere part is 7 centimetre. अब बताओ, जैसे कोई भी हेमीस्फेयर है, लेट सपोज ये हेमीस्फेयर, तो इस हेमीस्फेयर का हाइट कौन सा होता है, ये वाला, और ये भी रेडियस के इक्वल होता है। तो हाइट हमसे कहा गया कि ये वाला पार्ट कितना है, 7 सेंटीमीटर, क्योंकि हाइट और रेडियस हेमीस्फेयर में सेम होता है, क्योंकि ये भी आर होता है, ये भी आर होता है, यानी ये आर है तो ये भी आर, यानी ये भी 7 होगा। आगे बढ़ते हैं, the radius of a hemisphere part is equal to the height of a cone. जो इस कोन का हाइट, हाइट कोन का हाइट कौन सा वाला पार्ट हो गया, देखो मैं कलर चेंज करूं तो बेटर अंडरस्टैंडिंग होगी। कोन का हाइट कौन सा हो गया, ये कोन का हाइट ये रहा। कोन का हाइट किसके इक्वल है, हेमीस्फेयर के रेडियस के बराबर, रेडियस ऑफ हेमीस्फेयर, यानी अगर ये 7 है हेमीस्फेयर का रेडियस तो इसका हाइट भी क्या होगा, 7। हमसे पूछा गया then the volume of ice cream, ice cream का वॉल्यूम। अब ये बताओ वॉल्यूम आइसक्रीम, आइसक्रीम ये पूरा है तो आइसक्रीम का आइस आइसक्रीम का वॉल्यूम क्या होगा, कोन का वॉल्यूम, यहां से यहां तक वाला पार्ट कोन है तो कोन का वॉल्यूम प्लस हेमीस्फेयर का वॉल्यूम, यानी अर्धगोले का क्या वॉल्यूम, इक्वेट कर दो तो हमारा आइसक्रीम का वॉल्यूम आ जाएगा। कोन का वॉल्यूम क्या होता है, one by three pi R square H, यानी 7 का square into height 7 plus hemisphere का volume two by three pi R cube, यानी 7 का क्यूब। 7 का क्यूब यहाँ भी है, 7 का क्यूब यहाँ भी है, तो और one by three pi common पहले कर लो तो 7 का क्यूब कॉमन हो गया, तो यहाँ पे क्या बचा सिर्फ 1, और यहाँ पे क्या बचा 2।
तो टू प्लस वन थ्री से थ्री कैंसिल, बचा कितना, पाई इंटू सेवन का क्यूब, पाई इंटू सेवन का क्यूब। चलो पाई की वैल्यू क्या करूं, पाई की वैल्यू बाईस बाई सेवन, सेवन का cube seven into seven into seven, seven से सेवन कैंसिल हो। अब देखो ध्यान से यार, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन इंटू इस बाईस को लिख सकता हूँ टू इंटू इलेवन, दो से नौ दूनी अट्ठारह, चार दूनी नाइन्टी एट इंटू इलेवन। अब मल्टीप्लाई कर लो यार, ninety eight into ninety eight into eleven multiply करना आसान है, एट आठ नौ सत्रह नौ एक दस, यानी वन जीरो सेवन एट आ जाएगा आंसर। कौन सा आंसर मैच कर रहा है, one zero seven eight, one zero seven eight ये आपका आंसर मैच कर रहा है। तो ऑप्शन कौन सा करेक्ट आंसर हो गया, ऑप्शन नंबर ए। सिंपल था, आसानी से किया जा सकता है क्योंकि रेडियस तो यही है कोन की भी, जो इसकी हेमिस्फीयर की रेडियस होगी। क्वेश्चन में कुछ नहीं था, कॉन्सेप्चुअल पार्ट आसान था, बस कॉन्सेप्ट यही था कि भाई इन दोनों को ऐड करके, क्योंकि ये जो हाइट होता है वही रेडियस के बराबर हो जाता है, और ये रेडियस के बराबर ये क्वेश्चन में दिया गया था, उसकी कोन की हाइट दी गई थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यार, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 399। 399 क्या कहा गया, a hollow sphere of internal external diameter are 9 and 10 centimetre. एक स्फीयर होलो स्फीयर है, यानी इस तरह से है, जिसका अंदर वाला डायमीटर अगर 6 है तो रेडियस क्या होगा 6, और बाहर वाला डायमीटर अगर सॉरी रेडियस 3 होगा, बाहर वाला डायमीटर 10 है तो रेडियस कितना होगा 5। ये तो यहां तक हो गया। आगे बढ़ते हैं, is respectively melt into a right circular cone. इसको हमने क्या किया, मेल्ट करके हमने राइट सर्कुलर एक कोन बनाया, ओके, जिसकी डायमीटर 8 है, डायमीटर 8 है तो रेडियस कितना होगा 4, एंड हाइट निकालना है इस कोन की हाइट, यानी वॉल्यूम, इधर का वॉल्यूम और इधर का वॉल्यूम इक्वेट कर दो। चलो वॉल्यूम इक्वेट करने के लिए मैं कलर भी चेंज कर लेता हूँ। इसका वॉल्यूम क्या होगा, ध्यान से देखो, इसका वॉल्यूम क्या होगा, four by three pi R cube होता है, तो 5 का क्यूब माइनस इस 3 का क्यूब, क्योंकि ये वाला पोर्शन कॉमन था, is equal to one by three, क्योंकि कोन का वॉल्यूम क्या होता है वन बाई थ्री पाई, यार स्फीयर का वॉल्यूम होता है four by three pi R cube, तो four by three pi common था, 5 का क्यूब माइनस 3 का क्यूब, क्योंकि पहले बड़े वाले का स्फीयर का वॉल्यूम माइनस छोटे वाले स्फीयर का वॉल्यूम, तो ये पूरा हेमिस्फीयर का वॉल्यूम हो जाएगा। या कभी भी ऐसे रहे ना, देखो मैं बता ही देता हूँ, ये कैपिटल स्मॉल आर, ये क्या है कैपिटल आर, अगर इसका वॉल्यूम निकालना है तो डायरेक्टली लिखना four by three pi capital R का क्यूब माइनस स्मॉल आर का क्यूब, बस ये वॉल्यूम आ गया। बस ये रिजल्ट्स चाहो तो लिख लो, नहीं तो आप असली समझ भी सकते हो जो मैंने आपको समझाने की कोशिश की था। कोन का वॉल्यूम क्या होता है one by three pi R square H, तो one by three pi R square पांच चार का स्क्वायर इंटू एच। देखो ध्यान से, Pi into three, pi ये कैंसिल, थ्री से थ्री कैंसिल, पाई से पाई कैंसिल, फोर इंटू ये कितना बचा, पांच का क्यूब वन ट्वेंटी फाइव, थ्री का cube twenty seven is equal to four into four into h, four से फोर कैंसिल, अब इसको मैं माइनस करूं तो एट हो गया और ये बचा eleven, nine is equal to four into h, तो एच की वैल्यू कितना हो गया ninety eight by four, ninety eight by four, चार से टू टाइम्स में चार दूनी आठ, अठारह हो जाए चार चौके सोलह, चार पाँच ए बी, twenty four point five, twenty four point five कौन सा आंसर मैच कर रहा है, सी करेक्ट आंसर हो जाएगा, option number C is the right answer. कुछ था नहीं इस क्वेश्चन में, इजीली किया जा सकता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 400। देखो 400 क्वेश्चन क्या दिया गया, ध्यान से देखते हैं। A flask, a flask in the shape of right circular cone of height 24 centimeter filled with water. The water is poured into a right circular cylinder flask whose radius is one third of the radius of base of a circular cone. Okay, then the height of water is in the cylindrical flask is. देखो क्वेश्चन आसान है, क्वेश्चन को पढ़ोगे तो क्वेश्चन बहुत ही इजी है। क्या कहा गया, हमारे पास एक राइट सर्कुलर कोन है, हमारे पास एक राइट सर्कुलर कोन है, ये कोन रहा जिसका हाइट दिया गया है 24। आगे बढ़ते हैं, रेडियस सॉरी हाइट दिया गया है, हाइट दिया गया है 24, रेडियस के बारे में कोई इंफॉर्मेशन नहीं है, लेट सपोज रेडियस में आर मान लेता हूं। कहा गया कि इसमें जो वाटर फील्ड है, इसमें जो वाटर फील्ड है, इसको इसका जो वाटर फील्ड है इसको पोर करो एक क्या सिलेंड्रिकल, सिलेंड्रिकल फ्लास्क में, इसके पानी को हमें क्या करना है, इसमें डालना है, इसमें डालना है। आगे बढ़ते हैं, जिसकी रेडियस, जिसकी इस रेडियस जो है वन थर्ड ऑफ इसका जो रेडियस आर डैश, मान लेता हूं इसका रेडियस आर डैश है, वन थर्ड ऑफ किसके, one third of a radius of a circular cone, यानी वन थर्ड ऑफ आर है। आगे बढ़ते हैं, कहा गया then the height of water level of cylindrical flask is, height of water level यानी जैसे ही इसमें पाइप पानी भरेंगे तो वाटर का लेवल कितना हाइट तक है, the height of a water level is. देखो सिंपल, क्योंकि यही पानी इसमें यूज किया जा रहा है, वॉल्यूम सेम करें तो बताओ यहाँ का वॉल्यूम क्या होगा, कोन का volume one by three pi r square h, r square into h कितना है ट्वेंटी फोर। सिलेंडर का वॉल्यूम क्या होता है pi r square, r square, r कितना है इतना, यानी आर बाई थ्री है, तो आर स्क्वायर बाई क्या हो जाएगा नाइन, इसका स्क्वायर करूंगा तो इंटू हाइट नहीं पता है, लेट सपोज एच, क्योंकि वाटर का लेवल कितना, हाइट का, हाइट ऑफ वाटर लेवल कितना है, let suppose h, h dash मान लो, एच डैश निकालना है। देखो ध्यान से, पाई से पाई कैंसिल, आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कैंसिल, थ्री से एट, एट और यहाँ पे नाइन जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो eight into nine is equal to h dash, यानी एच डैश की वैल्यू कितनी होगी nine into eight seventy two, 72 आ गया। कौन सा आंसर मैच कर रहा है देख लेते हैं। 72 कौन सा आंसर मैच कर रहा है, option number D is the right answer of this question. Simple था यार, ये तो कितनी बार इस टाइप के क्वेश्चन कर चुके हैं कि भाई उसी पानी से हम भर रहे हैं तो यानी कि दोनों का वॉल्यूम सेम करना पड़ेगा। जो पानी इसमें इकट्ठा हुआ था वही पानी उसमें डाल रहे हैं, यानी कि दोनों के वॉल्यूम को सेम कर दो, क्वेश्चन आसानी से बन जाएगा और कुछ क्वेश्चन में था नहीं। चलिए नेक्स्ट, वीडियो सेशन पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर, एक मिनट, वीडियो सेशन पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट्स में आप रिप्लाई कर सकते हो कि इस सेशन से आपको हेल्प मिला या नहीं। ठीक है, थैंक यू, बाय बाय, मिलते हैं हम नेक्स्ट सेशन में। Thank you.